अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव का प्रचार अब अपने अंतिम चरण में पहुंच गया है। बुधवार को राष्ट्रपति चुनाव की पहली Presidential Debate हुई, जहां रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स की ओर से राष्ट्रपति उम्मीदवार Donald Trump और Joe Biden आमने-सामने आए। कुल डेढ़ घंटे तक हुई इस बहस में दोनों नेताओं ने एक दूसरे पर जमकर निशाना साधा। सुप्रीम कोर्ट से लेकर कोरोना की मुश्किल तक पर तीखी बहस हुई। फॉक्स न्यूज के एंकर क्रिस वॉलेस के द्वारा करवाई गई इस बहस में कुल छह टॉपिक पर चर्चा हुई, जिसमें सुप्रीम कोर्ट, कोरोना संकट, अमेरिका में हिंसा और चुनाव का मुद्दा शामिल था। बहस के दौरान दोनों नेताओं ने एक दूसरे पर पर्सनल अटैक भी किए। बहस के दौरान Joe Biden ने जहां Donald Trump से कहा शट अप मैन, तो वहीं Donald Trump ने भी कहा कि तुम्हारे भीतर स्मार्ट जैसी कुछ बात नहीं है। अमेरिका में दंगों को लेकर हुई बहस पर Donald Trump ने एक बार फिर अपने कोर वोटरों को संदेश दिया। ट्रंप ने हिंसा की कड़ी निंदा की, लेकिन अश्वेत नागरिकों के खिलाफ खुलकर कुछ नहीं कहा। साथ ही उन्होंने कहा कि अगर लॉ एंड ऑर्डर की समस्या होगी तो उस पर एक्शन तो लेना ही पड़ेगा। Joe Biden ने ट्रंप पर जानबूझकर अश्वेत नागरिकों को निशाना बनाए जाने का आरोप लगाया। कोरोना संकट पर डिबेट में दोनों नेताओं के बीच जुबानी तीर चले। Joe Biden की ओर से आरोप लगाया गया कि Donald Trump ने शुरुआत में कोरोना को हल्के में लिया, जिसका खामियाजा दो लाख लोगों को अपनी जान गंवाकर भरना पड़ा। जवाब में Donald Trump ने कहा कि उन्होंने चीन पर जितना आरोप लगाया किसी ने नहीं लगाया। साथ ही उन्होंने भारत, रूस और चीन पर आंकड़े छुपाने का आरोप लगाया। ट्रंप ने कहा कि इसी वजह से अमेरिका में केस अधिक लग रहे हैं। ट्रंप ने बिडेन को चैलेंज करते हुए कहा कि अगर तुम राष्ट्रपति होते तो जो मैंने कर दिखाया वो तुम कभी नहीं कर पाते। तुम राष्ट्रपति होते तो 20 करोड़ लोग मर जाते। दोनों नेताओं की डिबेट में सुप्रीम कोर्ट के मसले पर भी तीखी बहस हुई। हाल ही में Donald Trump ने अपनी ओर से जस्टिस एमी कोने बेनेट को नॉमिनेट किया है, जिस पर डेमोक्रेट्स ने आपत्ति जताई है। बहस में ट्रंप ने कहा कि वो चार साल के लिए चुने गए हैं और उनका वक्त जनवरी तक है। ऐसे में उनका नॉमिनेशन पूरी तरह से सही है। इस पूरी डिबेट के दौरान कई चीजें सुर्खियों में रहीं। ऐसा कम ही देखने को मिलता है जब मेलानिया ट्रंप, इवांका ट्रंप और Donald Trump की दो अन्य बेटी एक साथ मंच पर दिखें। दूसरी ओर बिडेन का भी परिवार बहस के दौरान मौजूद रहा। आखिर में ट्रंप ने चुनाव में गड़बड़ी की आशंका जता दी और कह दिया कि अगर कई फर्जी वोट डाले गए तो ये मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। Bureau report.